तो आज के इस वीडियो में हम दो टाइप के ऑयल्स के बारे में बात करेंगे, जो कि पहला है हमारा DEP ऑयल और दूसरा है हमारा White Oil. तो क्या है ये ऑयल्स और किस तरीके से जो है हमारी अगरबत्तियों में इसे यूज़ होता है और इनके बारे में कुछ डेफिनेशन जानेंगे कि दोनों में अंतर क्या होता है, फ़र्क क्या होती है और कौन जो है बेटर होता है हमारी अगरबत्तियों के लिए। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूँ। तो हेलो गाइज, मैं हूँ Manish और कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। तो बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। जैसा कि आपको दो टाइप के ऑयल्स आपको दिख रहे होंगे, एक है हमारा DEP ऑयल और दूसरा है हमारा White Oil. जैसा कि आप जानते होंगे कि इसके बिना कोई हमारा अगरबत्ती का परफ्यूमिंग का काम नहीं होने वाला है। तो इनका काफ़ी हद तक यूज़ किया जाता है अगरबत्ती के अंदर। जैसा कि आपको दिख रहा होगा तो ये DEP ऑयल, जिसे शॉर्ट नेम इसका DEP ऑयल बोलते हैं इसको, और इसका नाम जो है दिथाइल इथाइल, दिथाइल और इथाइल इनका जो है नाम है। और ये हमारी White Oil, इनका नाम White Oil के नाम से जाना जाता है। एक कई कई लोग इसे सुपर ऑयल भी बोल देते हैं। और दूसरा चीज़ जो है हम समझते हैं कि DEP ऑयल जो होता है ये एक सॉल्वेंट होता है जो कि हमारे परफ्यूम के अंदर डिल्यूशन होके ये उसकी क्वांटिटीज़ बढ़ा देती है। और White Oil का उसी प्रोसेस में इनका भी काम है, ये भी हमारे परफ्यूम के साथ मिक्स होके उनकी क्वांटिटी जो है बढ़ा देती है। और उसके बाद इसकी क्वालिटीज़ की बात करें तो इसमें हमारा DEP ऑयल जो है बेटर होता है हमारी अगरबत्तियों के प्रोसेस में काम करने के लिए, क्योंकि ये इसकी क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी होती है। और ये जो हमारा सॉल्वेंट बनता है अगरबत्तियों में, जिसका प्रोसेस होता है डिपिंग वन थर्ड वन फोर में, जैसा हम डिपिंग करते हैं इसको, तो इसकी क्वालिटीज़ में लॉन्गलिविलिटी होती है जो कि परफ्यूम को टिका के ये रखती है, मतलब परफ्यूम को एक जोड़ बना के रखती है ताकि वो अगरबत्ती में लॉन्ग टाइम फ्रेगनेंस वो देते रहे अगरबत्ती, उसके लिए इसकी यूज़ की जाती है। और इसकी जो क्वांटिटी है वो साथ में बढ़ जाती है। उसी प्रोसेस में ये भी हमारा White Oil काम करता है, ये भी परफ्यूम के साथ मिलके उसको डिज़ोल्व करके ये क्वांटिटी बढ़ा देती है, बट ये सस्ता होता है, मतलब जितनी इसकी क्वालिटीज़ होती हैं वो नॉर्मल होती है, मतलब मीडियम क्वालिटीज़ में आती है, और DEP ऑयल से काफ़ी सस्ता भी होता है White Oil. तो ये दोनों में ये एक छोटा सा एक फ़र्क है। और उसके बाद आप देखेंगे तो ये जो ऑयल है DEP ऑयल, जैसा कि आपको दिख रहा होगा दिथाइल इथाइल, तो ये आपको देखने से तो वाइट ही लगेगी, जैसा कि आपको देख रहा दिख रहा होगा, तो ये पूरी वाइट होती है। और जो इसकी थिकनेस होती है, जो इसकी मोटाई होती है, वो थोड़ी सी अच्छी होती है सुपर ऑयल के मुकाबले।
तो ये ऑयल में आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा गाढ़ापन है और उसी तरीके से जो हमारा White Oil होता है वो फीका होता है, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा पतला कहलाता है और छूने में आपको पता लगेगा कि ये पानी के जैसे होता है। पानी से आप थोड़ा सा इसकी इंसेंसिटी थोड़ी सी ज़्यादा मान सकते हैं, बस इतना ही है। और ये जो हमारा DP ऑयल होता है वो काफ़ी मोटा होता है, मतलब अगर हाथ में इसे टच करें तो अपने को लगता है कि ये ऑयल है। और वैसे भी आप अगरबत्ती में अगर यूज़ करते होंगे तो आपको समझ में आ जाता होगा कि DP ऑयल का जो थिकनेस है वो कितना है और सुपर ऑयल के हमारा थिकनेस क्या होता है। उसके बाद ज़्यादातर हमारी अगरबत्तियों में DEP ऑयल का ही यूज़ होता है, क्योंकि इसका यूजेस अगरबत्ती में बहुत ही ज़्यादा है और इसकी क्वालिटीज़ के नाम से ये हमारे परफ्यूम में लॉन्ग टाइम ये टिकी रहती है। इसकी लॉन्ग टाइम क्वालिटीज़ की बात करें तो अगर आपकी अगरबत्ती और परफ्यूम दोनों अगर एक अच्छी क्वालिटी में तो बिल्कुल ये एक साल के अंदर, एक साल तक ये लॉन्गलिविटी बना के रखती है, एक साल तक टिके रहेगी। और उसी प्रोसेस में जो हमारा White Oil होता है वो थोड़ा सा मीडियम क्वालिटीज़ में होती है और ये खाली डाइल्यूशन बढ़ाने के यूज़ में आती है, जो कि परफ्यूम की क्वांटिटीज़ बढ़ जाती है। और इसकी टाइमिंग आप मान के चलिए तो ये तीन महीने मिनिमम, अगर अच्छी से अच्छी क्वालिटी आप अगर White Oil का यूज़ करते हैं तो दो से तीन महीने तक ये टिक के रहती है। तो एक हिसाब से आप मान सकते हैं कि ये थोड़ी सी प्रीमियम क्वालिटीज़ में चली जाती है और ये हमारी मीडियम क्वालिटी में चली जाती है। तो ये था DP ऑयल और सुपर ऑयल White Oil के बारे में फ़र्क, जो कि आपको कुछ चीज़ें आपको पता लग गई होगी। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको फ़र्क जो है मालूम चल गया होगा कि हमारा DP ऑयल क्या होता है और White Oil जो है क्या होता है। तो आगे हम बात करेंगे कुछ नए टॉपिक में नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।